इंडिया और आश्टिले के बीचे वर्ल्ड कप 2023 का फाइनल खेला जा रहा है रोही शर्मा जो कि भारत के कप्तान है और इस वर्ल्ड कप में बहुत ही जादा विस्फोटक अंदाज से बल्ले बाजी करते हुए आए हैं वो 31 गेंदो में 47 रन बनाकर जरूर आउट हुए लेकिन आउट होते होते एक बहुत बड़ा विश्व रिकॉर्ड बना गए आपको बता दे कि ये कारनामा अभी तक महेंदर सिंग धोनी जो कि भारत के सबसे सफल कप्तान माने जाते हैं वो भी ये कारनामा बतौर कप्तान नहीं कर पाएं आपको बता दे कि रोहिश शर्मा इस वर्ल्ड कप में बतौर कप्तान सबसे जादा रन बनाने वाले कप्तान बन गए हैं अभी तक ये कारनामा किसी नहीं किया है केन विलियम सेर रिकी पॉंटिंग ऐसे बड़े बड़े दिगजों का रिकॉर्ड तोड़ च्णा-दा रनों का रिकॉर्ड है केन विल्याम सेर श्री लंका के पूरु कफ्तान महेला जय वर्दने और के पूरकपतार रिकी पॉंटिंग और हुस्टिलिया के दूसरे पूरकपतान एरूं फिंच को भी पीछे चोड़ा है केंइ विल्यमस ने 2019 वर्ल्ड कप में बतौर कफ्तान 78 raca रन बनाए थे महिला जैवर्धनी ने 2007 वर्ल्ड कप में बतौर कफतान 548 रन बनाये थे जे बतौर कफतान 549 बनाये थे एर्ण फिंच ने वर्लड कफ 2019 पे बतौर कफतान 507 बनाये थे वहीं रोही शर्मा ने च्पसक्रिंच अब लेकिन अभी टीम इंडिया थोड़े मुश्किल में नजर आ रही है आगे देखना पड़ेगा क्या होता है क्या नहीं होता है आपको क्या लगता है कि टीम इंडिया क्या इस बर वर्ल्ड कप की ट्रॉफि उठा पाएगी या पर नहीं कॉमें सेक्षन में कॉमेंट करके इमें जरूर बताएं और साथ से साथ हो फैन स्पोर्ट को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले